हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू बेसिक इंजिनियरिंग एकडमी तो गाइस आज की वीडियो को टॉपिक फोटो इलेक्रिक ट्रांसडूसर है जो अपकमिक एक्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है और इससे एक्जामिनेशन में क्वेशन पूछे जाते हैं तो फोटो इलेक्रिक ट्रांसडूसर को समझने से पहले फोटो इलेक्रिक इफेक्ट के बारे में समझते हैं फोटो एलेक्ट्रिक इफेक्ट का अविश्कार अलबर्ट एंस्टीन ने 1905 में किया था तो फोटो एलेक्ट्रिक इफेक्ट सिंपली इजेक्शन ओफ एलेक्ट्रॉन फ्रोम मेटल और सेमिकनेक्टर सर्फेस को कहा जाता है जब रेडियेशन ओफ लाइट मेटल सर्फेस से स्ट्राइक करता है यहने कि तकराता है तो इसमें सिंपली एनर्जी का ट्रांसफर होता है मतलब जो इंकमिंग लाइट का रेडियेशन आ रहा है वो एलेक्ट्रोन में शिफ्ट हो जाता है जिससे कारण इलेक्ट्रोन एनर्जाइज हो जाता है और मेटल सर्फेस से रिलीज होने लगता है फोटो इलेक्ट्रिक एफेक्ट में थ्रेशोल्ड फ्रिक्वेंसी का इंपॉर्टन रूल होता है थ्रेशोल्ड फ्रिक्वेंसी वो फ्रिक्वेंसी है जिसके बाद electrons मेटल सर्फेस से इजेक्ट होने लगते हैं फोटो एलेक्ट्रिक ट्रांसड्यूसर तो फोटो एलेक्ट्रिक ट्रांसड्यूसर एक ऐसा डिवाइस है जो लाइट एनर्जी को एलेक्ट्रिकल एनर्जी में कनवर्ट करता है फोटो एलेक्टिक टांस्डूसर सेमी कंडेक्टर मटेरियल से बना हुआ होता है फोटो एलेक्टिक टांस्डूसर में फोटो सेंसिटिव एलेमेंट लगे होते हैं और जब इसके surface पे sunlight का ray strike करता है तो इससे electron eject होने लगते हैं Construction Photoelectric Transducer का construction बहुत ही simple है Photoelectric Transducer में photosensitive elements लगे हुए होते हैं जो semi connector materials like cadmium selenide, germanium और selenium से बने हुए होते हैं Working जब light का radiation semi connector material से जजागर strike करता है तो photoelectric transducer उस radiation को absorb कर लेता है Absorb light semi connector material को energize कर देता है और फिर electron move करने लगता है Electrons के move होने के कारण semi conductor material का resistance, output current और voltage change हो जाता है Photoelectric Transducer का use biomedical में किया जाता है First, हमारे body में blood volume को photo detector से measure किया जाता है Second, pulse को detect करने के लिए और third, body का measurement भी करने के लिए किया जाता है इस चैनल पर कोई भी topic के real incident को बता जाता है तो अगर आप इस चैनल पर नए हो तो please subscribe our channel and hit the bell icon तो मिलते हैं next video में धन्यवाद